आजकल elvish Yadav के सितारे कुछ ज्यादा ही गर्दिश में है दोस्तों। elvish Yadav, जैसा कि हम सबको पता है कि काफी ज्यादा, काफी ज्यादा चर्चाओं का विषय है, बने हैं 2024 से, और elvish और कंट्रोवर्सीज का चोली दामन का साथ हो गया है। सबसे पहले snake venom के मामले में elvish जो हैं वो गिरफ्तार हो गए थे। फिर उसके बाद दोस्तों मैक्सट्रन वाला मुद्दा हुआ था, अगर आपको याद होगा, चांटे चांटे बजा दिए थे। और अब enforcementdirectorate यानी कि ED की छापेमारी पड़ी है elvish को, और वो बुक्ड हुआ है ED के, अ, तरफ से एक बड़े ही संगीन जुर्म में। चलिए आपको बताता हूं कि यूट्यूबर ने क्या धमाका कर दिया है, सारी बातें आप देख रहे हैं चैनल Telly Khazana, सब्सक्राइब जरूर कर लें। मैं राहुल भोज। भाई कुछ लोग कहते थे कि अरे भाई ये तो मोदी सरकार है, ये तो ED और ये तो इनके हाथ तो तले है, ये है वो है। अब दोस्तों हम सबको पता है कि elvish जिन पार्टी को सपोर्ट करता है, और, अ, अगर देखा जाए तो elvish कायदे से उनसे अच्छे जुड़े हुए रिश्ते हैं, ये भी कहा जाता है। लेकिन ED यानी कि enforcementdirectorate जो है, उन्होंने ही elvish के खिलाफ जो है चार्जेस कोर्ट में प्रस्तुत कर दिए हैं। चलिए आपको बताता हूं क्या है। तो ED ने चार्जेस जो है मनी लॉन्ड्रिंग के केस में elvish के लिए करे हैं, जहां पे snake venom रेप पार्टी का भी केस सामने आया है, जहां पे ED ने दोस्तों जो चार्जेस करे हैं वो पीएमएलए यानी कि prevention of money laundering act के तहत चार्जेस जो हैं बुक किए हैं elvish के खिलाफ। आप लोगों को बता दूं दोस्तों तो 2 नवंबर 2023 में, अ, नोएडा में ये केसेस जो हैं, अ, elvish के खिलाफ लागू किए गए, और ED ने यहां पर प्रॉपर उनके पास स्टेटमेंट से प्रॉपर मनी लॉन्ड्रिंग की बात आई है, जहां पे elvish जो है वो, अ, इस, इस जुर्म के एक्यूज माना गया है, राइट। अब देखते हैं आगे पूछताछ क्या होती है। वैसे आपको बता दूं तो मार्च twenty, अ, twenty four, seventeen March twenty twenty four को elvish जो है वो जेल भी गए थे snake venom के मामले में। He is just 26, जहां पे उन्होंने 14 दिन जो है न्यायिक हिरासत में होली के आसपास जो है उन्होंने रखा था। तो ऐसे में आपको क्या है कहना दोस्तों elvish को लेकर और elvish की कंट्रोवर्सीज को लेकर, कमेंट कीजिए, बताइए। बने रहें चैनल के साथ, देखते रहें Telly Khazana। Bye bye.